Morning students, ninth class science में बच्चों लेसन नंबर चार आपका चला हुआ है और लेसन नंबर चार में हम, जिसका नाम है परमाणु की संरचना, और यहाँ पहुँच गई है संयोजकता। 4.4 संयोजकता, जिसको इंग्लिश में बच्चों वैलेंसी कहते हैं। इसके बारे में आज हम अध्ययन करने वाले हैं। Ninth class lesson number four, structure of atom, परमाणु की संरचना, और यहाँ पर हम इस पॉइंट पर पहुँचे हैं 4.4 संयोजकता। इससे पहली वीडियो में बच्चों आपको बता दिया गया था कि बोरबरी के सिद्धांत के अनुसार इलेक्ट्रॉन किस कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन स्थापित होते हैं, ये आपको पहली वीडियो में यहाँ तक आपको बता दिया गया। चित्र भी आप इसमें यहाँ देख रहे हैं और वीडियो को आप देखेंगे, ये सूत्र भी आपको दिखाई दे रहा है कि पहली कक्षा में दो इलेक्ट्रॉन होते हैं, दूसरी कक्षा में आठ होते हैं, तीसरी में अठारह होते हैं, फोर्थ इलेक्ट्रॉन में बत्तीस, अर्थात एन वन स्क्वायर के के उससे फॉर्मूले से ये आगे बढ़ते हुए चले जाते हैं। इनका सूत्र होता है नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कौन सी कक्षा में कितना होगा, ये टू एन स्क्वायर होता है, जहाँ पर एन ऑर्बिट होती हैं, कक्षाएं होती हैं, एन बराबर वन टू थ्री फोर, इस तरीके से ये होता है। तो आज हम इस वैलेंसी के बारे में पढ़ेंगे। परमाणु की विभिन्न कक्षाओं में इलेक्ट्रॉन किस प्रकार व्यवस्थित होते हैं, ये हम पहले ही पढ़ चुके हैं बच्चों। बाहरी कक्षा में उपस्थित इलेक्ट्रॉनों की संयोजकता इलेक्ट्रॉन कहा जाता है। जितने भी इलेक्ट्रॉन उसकी बाहरी कक्षा में जो आउटर ऑर्बिट है उसमें उपस्थित होंगे उनको हम इलेक्ट्रॉन कहते हैं। और ये आप जानते हैं कि बोरबरी के सिद्धांत के अनुसार प्रत्येक कक्षा में जो इलेक्ट्रॉन होते हैं, परमाणु की प्रत्येक कक्षा में जो इलेक्ट्रॉन होते हैं वो टू एन स्क्वायर होते हैं। कितने होते हैं बच्चों? टू एन स्क्वायर, जहाँ पर एन जो होता है नंबर ऑफ ऑर्बिट, कक्षा की संख्या होती है। इसमें पहली कक्षा को एन बराबर वन से प्रदर्शित करते हैं, एन बराबर टू, एन बराबर थ्री अर्थात तीसरी कक्षा, एन बराबर चार चौथी कक्षा। तो टू एन स्क्वायर से हम इसको लेकर के चलते हैं तो पता चलता है कि पहली कक्षा में दो इलेक्ट्रॉन होते हैं, दूसरी में आठ होते हैं, तीसरी में अठारह होते हैं, चौथी में बत्तीस होते हैं, अर्थात थर्टी टू होते हैं। इस तरीके से कक्षाएं, कक्षाओं के अंदर या ऑर्बिट्स के अंदर इलेक्ट्रॉन व्यवस्थित रहते हैं। बोरबरी स्कीम में बच्चों हम जानते हैं कि किसी परमाणु की बाह्यतम कक्ष में अधिकतम आठ इलेक्ट्रॉन रख सकता है। यह देखा गया था कि जिन तत्वों के परमाणु के बाह्यतम कक्ष पूर्ण रूप से इलेक्ट्रॉन आठ से भरे होते हैं तो वे रासायनिक रूप से सक्रिय नहीं होते, अर्थात जिन जिन कक्षाओं में, जिन परमाणुओं की बाह्यतम कक्षा में आठ इलेक्ट्रॉन होते हैं तो उसको हम सैचुरेट इलेक्ट्रॉन कहते हैं। क्या कहते हैं? सैचुरेट परमाणु, अर्थात उनको इलेक्ट्रॉन की आवश्यकता नहीं होती। और अगर सात होंगे, छः होंगे तो वो दूसरे तत्वों के और इलेक्ट्रॉन लेने की कोशिश करते रहेंगे। इसका मतलब यह है कि बाह्यतम कक्ष में आठ इलेक्ट्रॉन होते हैं तो वो सक्रिय नहीं होते। दूसरे शब्दों में ऐसे तत्वों को संयोजन शक्ति या संयोजकता शून्य होती है, क्योंकि उन्हें दूसरे तत्वों से इलेक्ट्रॉन लेने की आवश्यकता नहीं होती, क्योंकि उनके बाह्यतम कक्ष में आठ इलेक्ट्रॉन होते हैं, जैसा कि बोरबरी ने अपने सिद्धांत में बच्चों बताया था। इन्हें अक्रिय तत्वों में से ऐसे इन, इनको हम अक्रिय तत्व भी कहते हैं, जिसको तत्व उसकी ज़रूरत नहीं होती, वो बिल्कुल भी सक्रिय नहीं होता और ना ही उसे किसी इलेक्ट्रॉन की आवश्यकता होती है, किसी परमाणु के इलेक्ट्रॉन की आवश्यकता होती है, ना वो देता है ना वो लेता है, अर्थात अक्रिय होता है, निष्क्रिय हो जाता है। ठीक है बच्चों, इस तरह से हम अब ये पता कर, इसमें जो है देखते हैं कि इन अक्रिय तत्वों में कौन-कौन से तत्व आते हैं। तो इन अक्रिय तत्वों में से हीलियम परमाणु के बाह्यतम कक्ष में दो इलेक्ट्रॉन होते हैं, इसके बाह्यतम कक्ष में दो इलेक्ट्रॉन होते हैं और अन्य में आठ होते हैं। सक्रिय तत्व, सक्रिय तत्वों के परमाणुओं की संयोजन शक्ति अर्थात अपने समान या अन्य किसी तत्व के परमाणुओं से मिलकर अणु बनाने की प्रवृत्ति अपने बाह्यतम कक्ष को पूर्ण रूप से भरने का प्रयास माना जाता है। जब कोई तत्व आपस में क्रिया करता है तो बच्चों समझ लीजिए वो दूसरे तत्व से इलेक्ट्रॉन लेगा और अपने तत्व के इलेक्ट्रॉन देगा, अपने कक्ष, अपनी कक्षा से इलेक्ट्रॉन देता और दूसरी से लेता है, तभी हम कह सकते हैं कि इस तरीके से लेकर के या दे करके वो दूसरे तत्व के बाह्यतम कक्ष में भी पूरे इलेक्ट्रॉन करने का प्रयास करता है और अपने बाह्यतम कक्ष में भी पूरे इलेक्ट्रॉन करने का प्रयास करता है। और ये जब तक प्रक्रिया चलती रहेगी, कब तक? आठ इलेक्ट्रॉन वाले सबसे बाहरी कक्ष को अष्टक माना जाता है, जब तक कि उसके सबसे बाहरी कोष में आठ इलेक्ट्रॉन न हो जाए। जब आठ से ज़्यादा होंगे तब तीसरी ऑर्बिट या तीसरी कक्षा शुरू होती है। परमाणु अपने अंतिम कक्ष में अष्टक प्राप्त करने के लिए क्रिया करते हैं। यह आपस में इलेक्ट्रॉनों की साझेदारी करने, उसको ग्रहण करने या उस उनका त्याग करने से होता है। या तो वो ग्रहण करेंगे या अपने से त्याग करेंगे या दूसरे तत्वों के इलेक्ट्रॉनों की साझेदारी करेंगे। तीनों काम इसमें होते हैं, या तो इलेक्ट्रॉनों की साझेदारी होगी या अपने से इलेक्ट्रॉन देंगे या दूसरे तत्वों से इलेक्ट्रॉन लेंगे, किंतु वो किसी ना किसी तरह से अपने बाह्यतम कोश में, बाह्यतम कक्ष में आठ इलेक्ट्रॉन करने की, पूरा इलेक्ट्रॉन, आठ इलेक्ट्रॉन करने की कोशिश करते हैं, चाहे वो साझेदारी से हो, चाहे वो त्यागने से हो, चाहे वो ग्रहण करने से। वहीं उस तत्व की संयोजकता शक्ति अर्थात संयोजकता कहला होती है।
समझ गए बच्चों, उसकी संयोजकता का मतलब क्या होता है? वैलेंसी उतनी है कि अगर वो एक इलेक्ट्रॉन की साझेदारी करता है या एक इलेक्ट्रॉन लेता है या एक इलेक्ट्रॉन देता है तो समझ लीजिए उसकी संयोजकता एक होगी। अगर वो दो इलेक्ट्रॉनों की साझेदारी करता है, दो इलेक्ट्रॉन लेता है, दो इलेक्ट्रॉन देता है, तो उसकी भाई उस समझ लीजिए संयोजकता दो होगी। अगर वो तीन की करता है तो तीन होगी। इस तरह से वो ही संख्या उसकी संयोजकता कहलाती है जितनी संख्या में इलेक्ट्रॉन की साझेदारी या स्थानांतरण होता है। ठीक है, आगे बढ़िए, जिसकी चर्चा हम पिछले अध्याय में की गई है। पिछली वीडियो में बच्चों आपको बता दिया गया था। उदाहरण के लिए हाइड्रोजन, लिथियम या सोडियम प्रत्येक के परमाणु के बाह्यतम कक्ष में एक एक इलेक्ट्रॉन होता है, अतः यह एक इलेक्ट्रॉन को त्याग कर सकते हैं, इसलिए इनकी संयोजकता एक कही जाती है। जैसा भी आपको बताया, हाइड्रोजन, लिथियम है, सोडियम है, इनके बाह्यतम कक्ष में कितने इलेक्ट्रॉन होंगे? एक होंगे, तो एक को ये छोड़ देंगे। तो हम अभी आपको बताया गया था कि जितने भी इलेक्ट्रॉनों की साझेदारी होगी या त्यागे जाएँगे या लिए जाएँगे, ग्रहण किए जाएँगे, वो ही उस तत्व की संयोजकता होती है। इसलिए हाइड्रोजन, हाइड्रोजन, लिथियम और सोडियम की संयोजकता बच्चों एक होगी, क्योंकि वो एक ही इलेक्ट्रॉन त्यागते हैं। क्या आप बता सकते हैं कि मैग्नीशियम और एल्युमिनियम की संयोग, संयोजकता क्या है? यह क्रमशः दो और तीन है, क्योंकि मैग्नीशियम के बाह्यतम कक्ष में दो तथा एल्युमिनियम के तीन इलेक्ट्रॉन होते हैं। उस, उसको दो छोड़ने होते हैं, एल्युमिनियम को तीन छोड़ने होते हैं, क्योंकि इनके बाह्यतम कक्ष में दो या तीन इलेक्ट्रॉन ही होते हैं। तो इनकी संयोजकता भी मैग्नीशियम की दो और एल्युमिनियम की बच्चों तीन होती है। यदि किसी प्रकार के बाह्यतम कक्ष में इलेक्ट्रॉनों की संख्या उसकी क्षमता के अनुसार लगभग पूरी है तो संयोजकता एक पर, एक अन्य प्रकार से प्राप्त की जा सकती है। उदाहरण के लिए फ्लोरीन परमाणु के बाह्यतम कक्ष में सात इलेक्ट्रॉन होते हैं। कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? सात, और इसकी संयोजकता सात हो सकती है। किंतु बाह्यतम कक्ष में अष्टक बनाने के लिए फ्लोरीन के लिए सात इलेक्ट्रॉनों का त्याग करने की अपेक्षा एक इलेक्ट्रॉन प्राप्त करना अधिक आसान होता है। अगर वो सात देगा तो मुश्किल कार्य है, किंतु वो एक जो है आसानी से ले सकता है। अतः इसकी संयोजकता बच्चों कितनी होती है? अष्टक में से सात घटाकर प्राप्त की जाती है और इस तरह फ्लोरीन की संयोजकता एक है। ऑक्सीजन की संयोजकता का परिकलन भी इसी प्रकार किया जाता है। इस परिकलन में ऑक्सीजन की संयोजकता कितनी होगी? अतः प्रत्येक तत्व के परमाणुओं की एक निश्चित संयोजन शक्ति होती है जिसे संयोजकता कहते हैं। पहले 18 तत्वों की संयोजकता प्राप्त सारणी 4.1 में ये दिखाई गई है, ये आप देख ही रहे हैं। इसमें आप देखेंगे इस सारणी के अंदर बच्चों ये हाइड्रोजन से लेकर के और आपकी आर्गन तक है।
तो हाइड्रोजन का प्रतीक क्या होता है? एच। परमाणु संख्या वन, परमाणु प्रोटॉन की संख्या एक होती है, न्यूट्रॉन उसमें होते नहीं है। इलेक्ट्रॉन की संख्या भी एक ही है। बच्चों हमेशा याद रखिए, जितने प्रोटॉन की संख्या होती है उतने ही इलेक्ट्रॉन की संख्या होती है। बाह्यतम कक्ष को के से प्रदर्शित करते हैं, किससे प्रदर्शित करते हैं? के से। तो इसमें एक है और संयोजकता कितनी होगी? एक होगी, क्योंकि एक ही तत्व उसको बाह्यतम कक्ष में दो को पूरा करना होता है। बाह्यतम कक्ष में अपने दो इलेक्ट्रॉन पूरे करने होते हैं, तो वो एक की साझेदारी करते हैं, तो इसलिए हाइड्रोजन की संयोजकता एक होती है। इस तरह हम जो है बच्चों इसको निकालते हैं। जैसे फास्फोरस को आप देख लीजिए, फास्फोरस का सूत्र क्या होता है? पी। प्रोटॉन की परमाणु संख्या कितनी होती है? पंद्रह। प्रोटॉन की संख्या पंद्रह, न्यूट्रॉन की संख्या सोलह, इलेक्ट्रॉन की संख्या पंद्रह। बाह्यतम कक्ष में दो इलेक्ट्रॉन, दूसरे में पहले कक्ष में कितने? दो, दूसरे कक्ष में आठ, तीसरे में पाँच, आठ दो दस और पाँच पंद्रह। तो कितने इलेक्ट्रॉन लेने पड़ेंगे? तीन इलेक्ट्रॉन की इसमें आवश्यकता होगी, तब बाह्यतम कक्ष में कितने इलेक्ट्रॉन होंगे? आठ होंगे, इसलिए तीन की साझेदारी होगी और संयोजकता कितनी हो जाएगी बच्चों? तीन हो जाएगी। इस तरह से ये टेबल दी गई है। ये टेबल आपको फेयर कॉपी पर भी करवाई जाएगी, जिससे आपको इलेक्ट्रॉन और बाह्यतम कक्ष में इलेक्ट्रॉनों की संख्या ज्ञात करनी आ जाए और आपको ये जानकारी हो जाए कि किस प्रकार से हम जो है संयोजकता निकालते हैं। नेक्स्ट है बच्चों परमाणु संख्या तथा द्रव्यमान संख्या। ये परमाणु संख्या और द्रव्यमान संख्या, परमाणु भार और परमाणु क्रमांक भी इसको कहते हैं। क्या? परमाणु भार या परमाणु क्रमांक। तो पहले हम परमाणु संख्या के बारे में जानते हैं। हम जानते हैं कि परमाणु के नाभिक में प्रोटॉन विद्यमान होते हैं। एक परमाणु में उपस्थित प्रोटॉन की संख्या उसकी परमाणु संख्या को बनाती है। जितने परमाणु संख्या होगी उतने ही उसके प्रोटॉनों की संख्या होगी। इसे जेड के द्वारा दर्शाया जाता है। किसी तत्व के सभी अणुओं की परमाणु संख्या जेड होती है। वास्तव में तत्व को उसके परमाणु परमाणु में विद्यमान प्रोटॉन की संख्या से परिभाषित किया जाता है। जितने परमाणु संख्या होगी उतने ही उसके प्रोटॉन की संख्या होगी। बच्चों उतने ही इलेक्ट्रॉन की संख्या होती है, क्योंकि इसका एक सूत्र है कि प्रोटॉन की संख्या बराबर इलेक्ट्रॉन की संख्या बराबर न्यूट्रॉन की संख्या। हाइड्रोजन के लिए परमाणु भार परमाणु संख्या कितनी है? जेड बराबर वन, क्योंकि हाइड्रोजन परमाणु के नाभिक में केवल एक प्रोटॉन होता है। इस प्रकार कार्बन के लिए जेड बराबर सिक्स। इस प्रकार एक का, एक परमाणु के नाभिक में उपस्थित प्रोटॉन की कुल संख्या को परमाणु संख्या कहते हैं। परमाणु के नाभिक में उपस्थित प्रोटॉन की कुल संख्या को परमाणु संख्या कहते हैं। बच्चों जितनी भी परमाणु संख्या होगी उतने ही उसकी प्रोटॉन की संख्या होगी। ठीक है, यह आप हमेशा याद रखें, जितनी परमाणु संख्या होगी उतनी ही उसकी बच्चों प्रोटॉन की संख्या होगी।
इस वीडियो में बच्चों यहीं तक आपको दिया जा रहा है। नेक्स्ट वीडियो अभी साथ ही साथ आपको नाइन्थ क्लास की दी जाएगी, जिससे कल आपको इसमें निशान लगवा दिए जाएं और वीडियो को आप देखें, बुक के साथ देखें, जिससे आपको कोई समस्या इसमें ना आए। Thank you.